चेत्त नार दिक बड़य उद्भ्रांत प्रभावर क्रित दा सत्व लेखक मनोज दास चलिता बर्ष गत में मास पंदर तरिखर कथा स्थान तामिल लडुर तिरुची पांच बर्ष र जियतिये विब्बर निरु जणा जाए तन्नुटी तार दुर्बड़ पाठा सेसा करी नहीं बली सिख्यात्री ताकु बाड़ेई बाड़ेई ख्यत विख्यत करी देले सेतिकीरे महिलांकर संतोस हेला नहीं से ताकु मे मासर निद्दारुन खरारे घंटाएरु अधिक काल ठिया कराई रखिले कर्तव्यरे अबहेला करी थिबा हेतु जियतित पूनी अनुताप करीबा चाही बिक्कड़ होई कांदु थिबा पांच वर्षर जियति र चेतना निजर अप्राध रुदेंग म करी अनुताप कला भली परजय को आसिवार प्रस्ण न थिला शे निर्जियतित अबस्थरे ता भली असहय जियतिये केमितियले खसी जाई निजर माह कलरे अस्रय नेवार स्वप्न देखिवा स्वभाविक किन्तु ए जियतिया गरे शे भली अस्वासना न थिला ना से मात्रु हरा नुहे निर्मम म वास्तव ताहला ताकु दंडदेऊ थिवा सिख्यत्री जणक स्वयं तार माह दारुन खरारे ठिया होई थिवा अबस्थरे कांद तार बंध होई गला सिख्य अत्री मा एमिती भाविथिवा असम्भब नुहे जे दंडज अथेस्ट नुहे बोली जियति आउ कांदु नाही अत्यव भद्र महिला तांक प्रेसर कुकर्र जेउं ओजन्दार इस्फात धांकुनी जगे प्रथमे जियकु सिख्यादाना करी थिले पुनर्बारा से गोटिका उद्ध्यत करी जिय आडे जपटी जिवावेळकु जिय अटी कच्चाडी पडिला कही बाबा हुल्य से चेत्ता हराई थिला पित्रुदेब ओ प्रतिवेशी जियकु नेई गले हास्पाताण आसा नहीं कहीले डाक्तर नियागला अपेख्यकृत बड़ हस्पातालको मृत गोषणा कले सेठाकर डाक्तर ए बिमर्चकर घटनार भित्तिरे ए प्रुष्ठारे किछी लेखिबा ठीकेब की नहीं ए प्रस्ण उपरे ए लेखक बेस जिन्ता करीछी किन्तु लख्य लख्य संख्यारे प्रकासित एक बा एकाधिक संबाद पत्रोरे एहा प्रकास होई थिवा द्रुष्ठीरू आम्मा पाठकंक मध्यरूबी केही केही एहा पढ़ितिवा संब्भव परा से जहा है उँ जेते दुख्ष प्रद हेले मध्या बास्तवताकु एडाई न जाई घटनार हेत्तु अन्न्येशनार प्रयास जथर्थ हेब निस्चया आम्भेवाने आम्मा निजणीज आस्वासना सकासे धरिनेई पारू संग्षार जिवनरे जेकोनसी सिसुर परम आस्त्रय मार एसन अचरणरे बिम्मुढ से जियतिर अंतरत्मा से ही मुहुर्तरे जगत जननिंक हस्तक्खेप लोडि थिवा एबं ता प्रार्थना मुझूर होई थिवा किन्तु से महिलांकु एम्मिती जने अग्यात आतताईरे परिनत कला कौन बाग किये कौन बाग किये परिबर्ते कौन एबं किये बोली प्रस्णो जथर्थ हेब कौन र उत्तर आम्मा समस्तनकु उना अधिके जना मुँ सम्तान अन्य पिलांकठारु पछरे पडिगले चलीब नहीं मुँ पिला सभिंकठारु आग्वा हेबा लोडा एही अहंकारव एब्भली उतकन्ठा ओ अभिलासरे पिलारा स्वर्थ स्वाच्छन्द्य ओ स्वाभाविकता संपर करे मातापिता बेप्परुआ जद्यो अन्यमानकु बा निज्यकु सेमाने एम्मिती छलाना स्थ्रई जुक्ति जगे आप्प्याईता रखु थिबे पिलारा भविश्यत निमनते ही आम्मे ताकु प्रतिजोगिता प्रभण करी गढ़ितोलिबा चाही पिलारा स्थ्थ एहा प्रक्रुतरे जे निज़निजर अग्यानता एबं अहं एहा रुदेंगम कलाभळी आत्मनम्रता सेमानंकर नथ्थाई बर्तमान किये प्रस्मकु आसिबा उपरक्त भद्र महिला जियकु हत्या करिबा उद्देश्यरे ता उपरे रोस्य घरु संग्रुहिता गदाटीर प्रयोग करी न थिले किन्तु अतिंद्रिय जगतर एक भयाबह नियम हेला क्रदन्ध उपरे सबार हुए पिच्चाश सक्ती स्वभाविक भावरे जिये जहा कदापी करन्ता नहीं से अंधकार निर्मम सक्ती ताकु आयत्त करिनेई ताहाद दरा से मिती कामो कराई नेब परे परे हुए ता से माटीर जिबन दुर्ब्बिशह होई उठी थिब संप्रती चाइडल लाइन संक्स्थाद्धरा प्रकासित एक सम्मिख्यरु जणा जाए आजीकली सिसु मनंक सकासे निज़निजरा प्रतिवेशी परिवेश पुर्बभ भली निर्यापदनु है सम्मिख्यर सम्मुदाय पाठ्य परिवार सुजग ए लेखक कु मिली नाही मने हुए सहरवासी परिवार मने क्रमे क्रमे अधिकरु अधिक आत्म कैंद्रीक ओ स्वर्था सर्वस्ष होई परिवा फलरे ब्रुत्ति गत ओदैनन्दिना कर्मसुची अन्ते बलका समय प्रतिवेशी मननका सह सुख़ दुखरे बयो करिवा परिवर्त्ते ती भी ओ फेस्बुक इत्यादिरे मस्गूल रहिबा एहार मुख्य कारण किन्तु गाया गहलरे मध्य एबली विपध्यनक लक्षन देखाजिवाकू आरम्भकलानी एबं जने बयो ब्रुद्धन का मतरे एहार अनेक कारण भीतरु मुख्य दुईटि हेला राजनितीर नित्तिहिन बरं दुर्नितीर प्रभाब एबं जात्रा खोला मन्च नाट्टक परिवेशन माध्यमरे अप संस्कृतिर अबाध प्रसारु सहरन गर ओ पल्ली मुलक भीतरे संस्कृतिक व्यबधन क्रम्य संकुचित होईया सुचि एककदा कोनसी ग्रामरे जे कोनसी परिवारर सिसुटिये समग्र ग्रामर सिसुभाबरे परिगणित हे उठिला प्रतिवेशी परिवारर सिसुषित मैत्री जे कोनसी सिसुषका से थिला भाबगत आदान प्रदानर आध्यपर्जयय बुर्वत्तर समाजप्रती निजकु उन्मुक्त करीबार भुमिका किन्तु उप्परक्त सम्मिख्य कहे आजिर सिस्षू प्रतिवे सिमानांक गहिरीत आचरणर सिकार हेबार सम्भावना बहुद एब्भली अध्धगोतिकु रोक्किवादी गरे कोणसी निर्दिष्ट आइन गता फर्मूला कार्ज्यकारी हेबा नाहि अभिभावक ओ प्रतिवे सिमाने सचेतन हेले स्वाभाविक भावरे परिस्थिती बदली जिवा साम्माजिक ओ सामुहिकस तररे कोणसी सुभंकर परिबर्त न सकासे आम व्यक्तिगत आत्मसचेतन ताहीं एकमात्र अबलम्बन तार विकड़ पनाहि उद्भ्रांत स्थूल तथा सुक्म प्रभाव सबुर क्रित दासत्त्तरु आम्मेही आमकु मुक्त करी परिबा नवब प्रकाश चुल्लाई दुई हजार उनेश